Hello friends, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Yournewdirection में। साथियों, मैं आज जो आपके लिए अपडेट लेकर आया हूं वो अपडेट है अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती जो हाल ही में अभी पूरी हुई है। इसमें एक केस था सीबीआई जांच को लेकर सोनिका देवी के नाम से, केस नंबर 618 2018 में हुआ था। तो ये जो केस नंबर था ये बहुत ही महत्वपूर्ण था और इसकी सुनवाई चल रही थी। तो साथियों, इसकी अपडेट फिर से लगी हुई है कल के दिनांक में, यानी कि 6 फरवरी को लगी है और कोर्ट नंबर 14 में 26 नंबर पर सुनवाई लगी हुई है इसकी। तो इसमें कुछ अहम मुद्दे हैं, उसी के बारे में मैं आपको अपडेट देने के लिए आया हुआ हूं। तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए अगर आप नए हैं तो। तो अपडेट ये है कि कल इस कोर्ट में जो 14 नंबर कोर्ट है, इसमें न्यायमूर्ति जो श्री मनीष माथुर जी हैं, उनके द्वारा अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में सीबीआई जांच जो रोकी हुई है, तो वो जांच आगे हो या ना हो, इस चीज़ पर फाइनल जजमेंट सुनाया जा सकता है। और यहाँ पर एक चीज़ गौर करने वाली बात यह है कि जो सीबीआई जांच है वो ऑलरेडी सीबीआई इस मामले में एफआईआर रजिस्टर्ड भी कर चुकी है। ये आपको पता ही होगा कि सीबीआई इस मामले में ऑलरेडी एफआईआर रजिस्टर कर चुकी है, लेकिन मनीष माथुर जी जी द्वारा इस पर रोक लगा दी गई थी और इस पर कल दिनांक 6 फरवरी को फाइनल जजमेंट आने की संभावनाएं हैं। संभावनाएं क्या हैं, जहां तक पता चल रहा है कि कल इस पर फाइनल जजमेंट आएगा कि सीबीआई जांच आगे होगी या नहीं होगी अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में। तो इसकी सुनवाई कल 6 फरवरी को कोर्ट नंबर 14 में 26 नंबर केस पर होगी, सोनिका देवी के नाम से, रेट संख्या 618 है। तो साथियों, ये थी आज की अपडेट। अगर अपडेट पसंद आई हो तो तुरंत वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय।